प्रकृति के तीन गुण बताए गए हैं, सत्व, रज और तम। तीन गुण हैं प्रकृति के, और मनुष्य के अंदर भी तीन गुण होते हैं। सात्विक वृत्ति होती है हमारी, या राजसिक या तामसिक। तो सत्व, रज और तम, ये तीन गुण प्रकृति में भी हैं और यह हमारे भीतर भी हैं। तो हमारे जो गुण हैं वो प्रकृति के गुणों के साथ मिलकर फिर कर्म होते हैं। जो हमारा स्वभाव है हम उसी के अनुसार चीज़ों को ढूंढते हैं। एक सात्विक मनुष्य सात्विक चीज़ों को ढूंढता है, उसे मंदिर जाना अच्छा लगता है, उसे प्रार्थना करना अच्छा लगता है। वो ऐसे मित्रों की टोली बनाता है जिनके साथ बैठकर वो ज्ञान की चर्चा कर सके, satsang कर सके, पूजा कर सके, ध्यान कर सके। वो सात्विक चीज़ें ढूंढेगा, सात्विक वस्त्र ढूंढेगा, सात्विक भोजन ढूंढेगा। उसके सामने कैसी भी चीज़ें रख दी जाएं वो सात्विक आहार को ग्रहण करेगा। तो सात्विक वृत्ति सात्विक चीज़ों को पकड़ लेती है। ऐसे ही राजसिक वृत्ति राजसिक चीज़ों को ढूंढती है। अगर राजसिक हैं आप तो प्रकृति के रज गुण के साथ मिलकर कर्म करेंगे। आप क्रोधी हैं तो वैसी ही चीज़ें मिल जाएंगी। आप धन के पीछे पागल हैं तो आप धन के लिए वैसे ही प्रयोग करेंगे, वैसे ही बिजनेस शुरू करेंगे, क्योंकि मन वहीं पर है। तामसिक लोग तामसिक कृत्य करते हैं, दूसरों को सताकर बड़ा मज़ा आता है। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं स्वभाव प्रबल है और वही कर्म कराता है। प्रकृति के गुण हमारे गुणों के साथ मिलकर फिर बरतते हैं, जैसे मिट्टी का घड़ा। अब जो मिट्टी है उसमें गुण है, घड़ा बनाने का गुण है उसके अंदर। अब कुम्हार का जो गुण है वो घड़ा बनाता है, उसमें वो टैलेंट है, वो गुण है। तो कुम्हार का जो टैलेंट है और जो मिट्टी का जो तत्व है, गुण है, जिससे घड़ा बनता है, जब वो दो चीज़ें मिलती हैं आपस में तो घड़े का निर्माण होता है। हम रेत से घड़ा नहीं बना सकते और ना ही कोई डॉक्टर घड़ा बना सकता है। जिसने वह गुण अर्जित किया है वही व्यक्ति बना सकता है। तो कुम्हार घड़ा बनाता है मिट्टी के साथ मिलकर। यदि मिट्टी कहे कि मैंने घड़े का निर्माण किया तो यह असत्य होगा, और कुम्हार कहे मैंने किया है तो वो भी असत्य होगा। दोनों के गुण मिले तभी चीज प्रकट हुई। तो गुण गुणों में वर्तते हैं, ये भगवान श्री कृष्ण समझाने का प्रयास कर रहे हैं।